नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है ABHYAAS AGRI ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर। तो स्टार्ट करते हैं हमारी जो सफलता सीरीज है 2.0, आज उसका लेक्चर नंबर सेकंड है। और ये जो AGRICULTURE MCQ हैं सभी एग्रीकल्चर के कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले कुछ ज़रूरी जानकारी, अगर आप upsssc agta की तैयारी कर रहे हैं तो कंप्लीट कोर्स हिंदी इंग्लिश के अंदर सारा सिलेबस का कोडिंग आपको मात्र रिकॉर्डेड 599 के अंदर आपको मिल जाएगा। इस कोर्स लेने के लिए आपको क्या करना है, एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है गूगल प्ले स्टोर से ABHYAAS AGRI ACADEMY, और वहाँ से जाकर मात्र पाँच सौ इसमें कंप्यूटर भी है, एग्रीकल्चर के सारे सब्जेक्ट हैं। ठीक है, तो आज हमारा लेक्चर नंबर सेकंड है। अगर आप छत्तीसगढ़ आईजी की भी सीईटी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इसकी आप टेस्ट सीरीज परचेज कर सकते हैं। छत्तीसगढ़ RHO की टेस्ट सीरीज है। अगर आप डेली MCQ लगाना चाहते हैं तो पच्चीस रुपये की टेस्ट सीरीज, जिसमें लगभग है ना छः हज़ार से ज़्यादा कुछ क्वेश्चन अपलोडेड हैं इसके अंदर, तो आप ये भी प्रैक्टिस कर सकते हो मात्र ट्वेंटी फाइव रुपये में। चलिए स्टार्ट करें हम। ओके, तो देखो ठीक है, जस्ट एक मिनट रुक जाएं। अगर देखो ये जो टेस्ट सीरीज है ना, ये जो टेस्ट सीरीज है इसमें सारे टेस्ट पहले से अपलोडेड हैं। ठीक है, हर को, हर टेस्ट के अंदर जो है दस क्वेश्चन है। ठीक है, और बहुत सारे टेस्ट इसके अंदर अपलोडेड है, तो आप मात्र पच्चीस रुपये में आप अपना टेस्ट करके बहुत सारी प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, देखो पहला क्वेश्चन कौन सा हमारा ये है, which one of the following amino acid containing sulphur. इसमें से कौन से अमीनो एसिड में सल्फर होती है। ठीक है, यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि कौन से अमीनो एसिड में सल्फर होती है। तो सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड, ये क्वेश्चन एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड कौन कौन से हैं? देखो सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड जो होते हैं वो तीन होते हैं, एक होता है सिस्टीन, एक होता है सिस्टाइन, एक होता है मिथियोनाइन। तो यहाँ पर मिथियोनाइन, आर्जिन, हिस्टाडिन और ट्रिप्टोफैन। तो करेक्ट आंसर क्या होगा बताओ? तो करेक्ट आंसर होगा हमारा मिथियोनाइन। यस, करेक्ट आंसर क्या होगा? मिथियोनाइन। ठीक है, करेक्ट आंसर होगा। तो सल्फर कंटेनिंग ऐसे अमीनो अम्ल जिसमें सल्फर होता है, ऐसे कितने होते हैं? तीन। मिथियोनाइन होता है, ठीक है, सिस्टीन होता है और सिस्टाइन होता है ना, सिस्टीन और सिस्टाइन, ऐसे टोटल कितने होते हैं? तीन होते हैं। सल्फर देखो प्लांट के लिए बहुत ज़रूरी है, खास करके याद रखना सल्फर जो है, ठीक है, एक तो प्रोटीन सिंथेसिस के लिए भी ज़रूरी होती है, प्रोटीन सिंथेसिस के लिए, हाँ है ना, सल्फर जो है प्रोटीन सिंथेसिस के लिए ज़रूरी है, और साथ में ऑयल सीड क्रॉप के लिए याद रखना, ऑयल सीड क्रॉप के लिए बहुत ज़रूरी होती है सल्फर जो होता है प्रोटीन सिंथेसिस, क्योंकि प्रोटीन के अंदर एस एच ग्रुप होता है ना, ठीक है, बॉन्ड होता है एस एच ग्रुप का, तो वहाँ भी जाइए आपको साथ साथ में आपको जो है ना ये ऑयल सीड फॉर्मेशन के लिए भी चाहिए, तो ऑयल सीड क्रॉप के लिए सल्फर बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, क्लोरोफिल सिंथेसिस में भी ज़रूरी होता है, ठीक है, क्लोरोफिल में बनाने में भी काम आता है। ठीक है, अब सल्फर की डिफिशियंसी के जो सिम्टम्स होते हैं, एक बात ध्यान से सुनना, सल्फर की डिफिशियंसी के जो सिम्टम्स नज़र आते हैं वो जस्ट लाइक नाइट्रोजन, बट ये डिफरेंस होता है, नाइट्रोजन की डिफिशियंसी के सिम्टम्स हमको ओल्डर लीव्स पर नजर आते हैं, वहीं पर सल्फर की डिफिशियंसी के जो सिम्टम्स होते हैं वो नई पत्तियों पर आते हैं। तो कंप्लीट क्लोरोसिस करता है कौन? सल्फर, लेकिन नई पत्तियों पर, है ना, याद रखना कंप्लीट क्लोरोसिस, ठीक है, क्या करेगा, कंप्लीट क्लोरोसिस, लेकिन न्यू लीव्स पर। याद रखना सल्फर की डिफिशियंसी से क्या होगा, कंप्लीट क्लोरोसिस होगा। अब देखो आपको पता है कंप्लीट क्लोरोसिस नाइट्रोजन भी करता है, लेकिन वो ओल्डर लीव्स पर करता है, ये न्यू लीव्स पर करता है। क्लियर। ऐसे सल्फर की डिफिशियंसी से जो है, सल्फर की अगर डिफिशियंसी हो जाती है ना, सल्फर की डिफिशियंसी अगर हो जाए तो याद रखना ऐसे येलोइंग ऑफ टी है ना, yellowing of tea leaves, tea leaf जो है चाय की पत्तियां पीली पड़ जाती हैं, कॉमन डिजीज है, तो याद रखना इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखो अगला प्रश्न जो है हमारा, अगला प्रश्न कौन सा है, अगला प्रश्न देखो, plants which flower, plants which flowering below a critical day length of photo period are. देखो क्या लिखा है, plants with flowering below critical day length, कि ऐसे पौधे, ठीक है, जिनका जो है ना the plants which flowering below critical level, मतलब उनमें जो फ्लावरिंग होती है वो क्रिटिकल फोटो पीरियड से कम लाइट पर होती है, तो ऐसे प्लांट्स को क्या कहते हैं। देखो ऐसे पौधों, ऐसे प्लांट जिनको पुष्पन के लिए, फ्लावरिंग के लिए क्रिटिकल फोटो पीरियड से कम लाइट की रिक्वायरमेंट होती है, उन्हें क्या कहते हैं, उन्हें हम शॉर्ट डे प्लांट कहते हैं। ठीक है, जिन्हों क्रिटिकल फोटो पीरियड जनरली कितना होता है, आठ से लेकर ग्यारह आवर्स। ठीक है, ये जो क्रिटिकल फोटो पीरियड है इससे कम लाइट की रिक्वायरमेंट होती है तो उन्हें हम शॉर्ट डे प्लांट कहते हैं। अगर इससे ज़्यादा लाइट चाहिए तो उन्हें हम लॉन्ग डे प्लांट है। क्रिटिकल फोटो पीरियड से ज़्यादा लाइट चाहिए तो लॉन्ग डे होते हैं। क्रिटिकल फोटो पीरियड से कम लाइट चाहिए मतलब डार्क जो होती है, अंधेरा, अंधेरा इंपॉर्टेंट है, इनके लिए याद रखना इन्हें हम लॉन्ग नाइट प्लांट भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, लॉन्ग नाइट प्लांट। क्यों? क्योंकि इनको अंधेरा इंपॉर्टेंट है, इनको ज़्यादा समय तक डार्क पीरियड चाहिए और जो है लाइट पीरियड कम से कम चाहिए। तो याद रखना शॉर्ट डे कंडीशन जो है, शॉर्ट डे प्लांट जनरली कौन है, खरीफ सीजन, जैसे राइस है हमारा में है ना, राइस है, ठीक है, सोरगम है, पड़वेलेट है, बहुत सारी क्रॉप्स हैं, ठीक है। पल्सेस के अधिकतर क्रॉप्स अपनी क्या हैं, जो खरीफ सीजन की हैं वो सब क्या है, शॉर्ट डे है। तो शॉर्ट डे जनरली कौन होता है, खरीफ सीजन की, और लॉन्ग डे होता है जनरली रबी सीजन है, या जनरली रबी सीजन की होती है और खरीफ सीजन की होती है। क्लियर। और डे न्यूट्रल क्या होते हैं, जिनको भाई फ्लावरिंग के लिए कोई चीज़ की जरूरत है ना, मतलब जो इनके फ्लावरिंग पर डे और नाइट का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, उनको हम डे न्यूट्रल कहते हैं। तो एग्जाम में डे न्यूट्रल के एग्जाम्पल्स ज़्यादा पूछते हैं, एग्जाम में जो है इसके एग्जाम्पल्स आपको ज़्यादा पूछेंगे, है ना। जैसे मेज है, ठीक है, मेज हो गया डे न्यूट्रल है, कॉटन है, ठीक है ना, सनफ्लावर है, कुकम्बर है, कौन है, कुकम्बर है, टोमेटो है, तो ये ज़रूर याद रखना, ये क्या होते हैं, डे न्यूट्रल होते हैं, है ना। अगला देखो, photo respiration occurs in cell organelle. Photo respiration जो होता है किस सेल ऑर्गेनल में होता है, फोटो रेस्पिरेशन जो होता है किसके अंतर्गत होता है। देखो फोटो रेस्पिरेशन जो होता है फोटो रेस्पिरेशन क्या माइटोकॉन्ड्रिया, पेरोक्सिसोम, क्लोरोप्लास्ट सभी में होता है। देखो फोटो रेस्पिरेशन क्या होता है, एक हार्मफुल प्रोसेस होती है। Photo respiration C three cycle, ठीक है, जिसको हम केल्विन साइकिल कहते हैं, उसके साथ एक जुड़ी हुई हार्मफुल प्रोसेस होती है ना। ये क्या होती है, सी थ्री साइकिल के साथ, है ना, किसके साथ, तो आंसर है सी थ्री साइकिल के साथ, है ना। क्या होती है ये, जिसको हम केल्विन साइकिल भी कहते हैं, केल्विन साइकिल, है ना। केल्विन साइकिल के साथ जुड़ी एक हार्मफुल प्रोसेस होती है जो कि क्लोरोप्लास्ट, माइटोकॉन्ड्रिया और पेरोक्सिसोम के अंदर होती है। अगर आप देखेंगे तो ये स्टार्ट होती है क्लोरोप्लास्ट, है ना। कुछ बातें मैं आपको जो बता रहा हूँ वो याद रखना। क्लोरोप्लास्ट, ठीक है, तो यहाँ पर बनता है फॉस्फोग्लाइकोलेट, ठीक है, क्या बनता है यहाँ पर, फॉस्फोग्लाइकोलेट या ग्लाइकोलेट, ठीक है। तो ये ग्लाइकोलेट जो होता है दो कार्बन वाला होता है, इसलिए हम फोटो रेस्पिरेशन को सी टू साइकिल भी कहते हैं। इसके बाद आया है यहाँ पर परोक्सिसोम, परऑक्सीसोम, है ना। जो परऑक्सीसोम होता है इसमें याद रखना एक तो H two O two hydrogen peroxide बनता है और ग्लाइसिन बनता है, ठीक है, क्या बनता है, ग्लाइसिन। सबसे मेन इंपॉर्टेंट होता है क्या होता है, माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया में क्या क्या होता है याद रखना, एग्जाम में पूछते हैं, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया में क्या होता है इस रिएक्शन में, तो माइटोकॉन्ड्रिया में क्या होता है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर तो याद रखना एक सी ओ टू मॉलिक्यूल्स निकलता है, अमोनिया बनती है और सेरीन अमीनो एसिड बनता है। कौन सा, सेरीन अमीनो एसिड बनता है। ये इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं, यही एग्जाम में पूछते हैं ना। तो देखो ये हार्मफुल प्रोसेस कैसे है, देखो फोटोसिंथेसिस एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें कार्बन का फिक्सेशन होता है, सी ओ टू बाहर नहीं जाना चाहिए, सी ओ टू अंदर जाना चाहिए, जबकि इस प्रोसेस में सी ओ टू का मॉलिक्यूल्स बाहर निकल जाता है, मतलब प्लांट को कार्बन का लॉस हो रहा है, तो अल्टीमेटली क्या होगा, ग्लूकोज कम बनेगा। तो ये हार्मफुल प्रोसेस होती है जो कि सी थ्री प्लांट के साथ जुड़ी एक हार्मफुल प्रोसेस है। चलिए अगला प्रश्न देखो, if a cell is placed in hypertonic solution it will, अगर हम किसी सेल को हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में रखते हैं, देखो अगर ये सॉल्यूशन मान के समझो, है ना, ये सॉल्यूशन है, ये बाहर का सॉल्यूशन हाइपरटोनिक मतलब जिसमें नमक हमने बहुत ज़्यादा मिलाया हुआ है, बाहर कैसा है, हाइपरटोनिक है, है ना, बाहर क्या हाइपरटोनिक सॉल्यूशन है, अंदर सेल का है हाइपोटोनिक, ठीक है, सेल का हाइपोटोनिक हो जाएगा, अगर बाहर का हाइपर है तो सेल का अंदर, तो पानी बाहर से अंदर आएगा, ठीक है, बाहर से सॉरी है ना, सॉरी पानी क्या होगा, पानी यहाँ से अंदर से बाहर निकलेगा, पानी जो है अंदर से क्या होगा, बाहर जाएगा। पानी जो हमेशा याद रखना हाइपोटोनिक सॉल्यूशन से हाइपर की तरफ चलता है, तो पानी क्या होगा, बाहर निकलेगा, जिससे क्या होगा, ये जो सिकुड़ जाएगी, पिचक जाएगी ना, तो क्या हो जाएगी, श्रिंक हो जाएगी। अगर पानी बाहर आएगा तो याद रखना अगर हम किसी कोशिका को अति परासरी विलयन में रख देते हैं, इसका मतलब होता है अति परासरी, जैसे नमक के पानी में रख दिया, अति परासरी है ना, अति परासरी विलयन में अगर अपन ने रख दिया तो क्या होगा, वो पिचक जाएगी, श्रिंक हो जाएगी। अगर आप कर कह सकते हैं ग्रेप जो है ना, अंगूर, अंगूर को आप नमक के पानी या चाशनी में रख के देख लें तो पिचक जाएगा, उसका पानी सारा बाहर निकल जाएगा, श्रिंक हो जाएगी।
अगला प्रश्न आपके सामने है, cell organelles are known as the dictyosome. किस सेल ऑर्गेनल को हम डिक्टियोसोम कहते हैं? देखो गोल्जी बॉडी, जो प्लांट गोल्जी बॉडी होते हैं ना, प्लांट में गोल्जी बॉडी को हम डिक्टियोसोम कहते हैं, याद रखना। प्लांट के अंदर गोल्जी बॉडी को क्या बोलते हैं हम? तो गोल्जी बॉडी को याद रखना हम डिक्टियोसोम कहते हैं। प्लांट गोल्जी बॉडी को क्या कहते हैं हम? डिक्टियोसोम कहते हैं, ठीक है। कॉन्ट्रियोम क्या कहते हैं? एक सेल के सारे माइटोकॉन्ड्रिया है ना, all mitochondria, all mitochondria of one cell, ठीक है। एक सेल के सभी माइटोकॉन्ड्रिया को हम कॉन्ट्रियोम कहते हैं ना, कॉन्ट्रियोसोम कहते हैं। क्लियर? कॉन्ट्रियोम, एक्चुअली कॉन्ट्रियोम बोला जाता है, याद रखना। गोल्जी बॉडी को हम डिक्टियोसोम कहते हैं, प्लांट गोल्जी बॉडी को हम डिक्टियोसोम कहते हैं। अगला है साइट फॉर प्रोटीन सिंथेसिस। अगर आपसे कोई पूछता है कि प्रोटीन सिंथेसिस की जो साइट है वो क्या होती है ना, प्रोटीन सिंथेसिस की जो साइट है वो क्या है? देखो प्रोटीन सिंथेसिस है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। प्रोटीन सिंथेसिस कहाँ होता है? तो आंसर है रफ ईआर के ऊपर। प्रोटीन सिंथेसिस कहाँ होता है? राइफल, राइ है ना, कहाँ पर? राइबोसोम, ठीक है। तो कौन सा ये, सॉरी क्या बोलते हैं अपन, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अब देखो प्रोटीन सिंथेसिस एक्चुअली होता क्या है, क्या देखो अगर आपको याद है, अगर आपने सेल देखा हो ना, सेल, ठीक है, सेल ये न्यूक्लियस है, तो न्यूक्लियस के साइड में रफ है ना, क्या होती है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होती है ऐसे, है ना। न्यूक्लियस के अराउंड में ऐसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होती है कि यहाँ ऐसे नेटवर्क होता है। तो इस एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की एक सरफेस पर आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर इस सरफेस पर राइबोसोम अटैच होती है। यस, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की सरफेस पर राइबोसोम अटैच होते हैं, है ना, होते कि नहीं? तो जिस सरफेस पर है ना, किस पर, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की सरफेस पर अगर राइबोसोम अटैच हैं तो उसे क्या बोलते हैं हम, रफ, है ना। और देखो कौन से, तो जनरली एट्टी एस राइबोसोम, कौन से एट्टी एस। अगर राइबोसोम अटैच हैं तो राइबोसोम के ऊपर ही प्रोटीन सिंथेसिस होता है। यस, राइबोसोम प्रोटीन सिंथेसिस करवाता है। तो यहाँ पर क्या होगा फिर, प्रोटीन से रफ ई आर जो होता है, यहाँ पर अस्सी एस प्रकार के राइबोसोम, तो बताओ प्रोटीन अगर राइबोसोम है तो यहाँ पर क्या होगा, प्रोटीन सिंथेसिस। जबकि स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो होता है यहाँ पर लिपिड सिंथेसिस होता है, ठीक है ना। क्या होता है, लिपिड। देखो जहाँ पर प्रोटीन नहीं है तो वो स्मूथ होगा, ठीक है। यहाँ पर इस प्रकार से राइबोसोम अटैच नहीं है इस प्रकार से, तो वो क्या होगा, ये आगे वाला मान के चलो, तो इसे क्या बोलते हैं, स्मूथ चिकनी सरफेस है। तो ये लिपिड सिंथेसिस में याद रखना इसका इंपॉर्टेंट पार्ट है। Fatty acid oxidation takes place. देखो फैटी एसिड मतलब होता है बीटा ऑक्सीकरण। फैटी एसिड जैसे पामिटिक एसिड है, स्टेरिक एसिड है, इनका टूटना है ना, ठीक है। फैटी एसिड, देखो फैटी एसिड का मतलब क्या है, फैटी एसिड का ऑक्सीडेशन होना। तो फैटी एसिड से क्या होना है ना, दो कार्बन कंपाउंड एसिटाइल कोएंजाइम का बनना, ठीक है, एसिटाइल कोएंजाइम का बनना, दो कार्बन कंपाउंड एसिटाइल कोएंजाइम का बनना, किसी भी फैटी एसिड के ऑक्सीकरण से दो कार्बन कंपाउंड एसिटाइल कोएंजाइम का बनना, इसको हम फैटी एसिड का ऑक्सीडेशन कहते हैं, या इसको हम बीटा ऑक्सीकरण भी कहते हैं। और ये ज़्यादा से ज़्यादा माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है। कहाँ होता है? माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, याद रखना, ज़्यादा से ज़्यादा कहाँ होता है? माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है, और उससे बहुत ज़्यादा अधिक एनर्जी हमको प्राप्त होती है।
ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए आप, स्मॉलेस्ट सेल ऑर्गेनल कौन सा होता है? किसी कोशिका का सबसे छोटा सेल ऑर्गेनल होता है राइबोसोम। ठीक है, याद रखना राइबोसोम क्या है, तो आंसर है, वैसे सबसे बड़ा कौन सा होता है? न्यूक्लियस, लेकिन प्लांट सेल में सबसे बड़ा कौन सा होता है? क्लोरोप्लास्ट। ठीक है, न्यूक्लियस वैसे बड़ा रहता है। ठीक है, तो याद रखना सबसे छोटा कौन सा है? राइबोसोम होता है। सबसे छोटा कौन सा है? राइबोसोम है। और याद रखना राइबोसोम क्या होता है? मेम्ब्रेन लेस होता है। राइबोसोम क्या है? मेम्ब्रेन लेस। ठीक है, इसमें झिल्ली नहीं होती है। अब क्वेश्चन नंबर है ना, अगला देखिए, which of the following enzymes is not protein proteinaceous in nature. इनमें से कौन सा एंजाइम जो है प्रोटीनियस नेचर का नहीं है? जनरली हम ऐसा पढ़ते हैं कि ऑल एंजाइम्स आर प्रोटीन, है ना, सभी एंजाइम्स प्रोटीन होते हैं, एक्सेप्शन राइबोजाइम। ठीक है, देखो सभी एंजाइम्स क्या होते हैं? All enzymes are protein, yes, all enzymes are protein, ऐसा हम पढ़ते हैं कि नहीं? हाँ है ना, ऑल एंजाइम के सभी एंजाइम्स प्रोटीन होते हैं, लेकिन फिर ऐसा कौन सा एंजाइम है जो प्रोटीन नहीं है? तो वो है राइबोजाइम। देखो राइबोजाइम क्या होता है कि जब आर आर एन ए, जब आर आर एन ए एंजाइम की तरह या nucleic acid, R R N A जो है न्यूक्लिक एसिड एक प्रकार का, आर आर एन ए जो है जब एंजाइम की तरह वर्क करने लगता है तो आर आर एन ए तो एक प्रकार का न्यूक्लिक एसिड है, न्यूक्लिक एसिड है ना ये तो, यस, ये थोड़ी प्रोटीन है, ये तो न्यूक्लिक एसिड है। तो जब आर आर एन ए एंजाइम की तरह वर्क करता है तो उसे राइबोजाइम कहा जाता है। ठीक है, तो राइबोजाइम क्या है? राइबोजाइम है तो एक न्यूक्लिक एसिड, बट एंजाइम की तरह कार्य कर रहा है तो उसका नाम हो गया राइबोजाइम। अगला है the most abundant protein enzymes found in the plant. Plant में सबसे ज़्यादा कौन सी प्रोटीन होती है? तो आंसर रुबिस्को। रुबिस्को का पूरा नाम ये होता है। ठीक है, सबसे ज़्यादा कौन सी होती है? रुबिस्को। रुबिस्को का पूरा नाम होता है are you B P, carboxylase है, ऑक्सीजनेज। ठीक है, ये रुबिस्को का पूरा नाम है ना। रुबिस्को का पूरा नाम क्या है? Ribulose bisphosphate, ribulose bisphosphate carboxylase या फिर ऑक्सीजनेज। ये राइबो है ना, रुबिस्को एंजाइम सबसे ज़्यादा होती है किस प्लांट के अंदर। अगला है फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड एंड प्रेजेंट इन। देखो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड क्या होता है, जब हम डीएनए आरएनए पढ़ते हैं तो न्यूक्लिक एसिड जो बना होता है, न्यूक्लिक एसिड क्या होता है? पॉलीमर्स ऑफ न्यूक्लियोटाइड, बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड से बनकर बनता है। यस, न्यूक्लिक एसिड जो होता है ना, न्यूक्लिक एसिड, तो न्यूक्लिक एसिड जो होता है, न्यूक्लिक एसिड ये किसका पॉलीमर होता है? पॉलीमर ऑफ, बताओ, पॉलीमर ऑफ न्यूक्लियोटाइड है ना, पॉलीमर ऑफ न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड का पॉलीमर होता है। किसका? न्यूक्लियोटाइड का पॉलीमर। अब न्यूक्लियोटाइड मतलब कि nitrogen base plus pentose sugar plus phosphate, ये मिलकर न्यूक्लियोटाइड बनाते हैं, है ना। तो ऐसे डीएनए आरएनए हजारों न्यूक्लियोटाइड होते हैं, तो एक न्यूक्लियोटाइड दूसरे न्यूक्लियोटाइड से, है ना, डीएनए की स्ट्रक्चर जो है समझो, है ना, तो एक न्यूक्लियोटाइड जो है, ठीक है, दूसरे न्यूक्लियोटाइड से किस बॉन्ड से जुड़ता है? एक न्यूक्लियोटाइड जो है दूसरे न्यूक्लियोटाइड से, ठीक है, एक न्यूक्लियोटाइड जो है दूसरे न्यूक्लियोटाइड से कैसे जुड़ता है? With the help of phosphodiester bond.
जैसे डीएनए आरएनए में वैसे हजारों करोड़ों अरबों की तादाद में न्यूक्लियोटाइड है, तो एक न्यूक्लियोटाइड दूसरे न्यूक्लियोटाइड से कैसे जुड़ता है? With the help of phosphodiester bond, ठीक है ना। तो याद रखना न्यूक्लिक एसिड के बीच डीएनए आरएनए के अंदर जो बॉन्ड होता है जिसमें बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड आपस में जुड़ते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं? फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड कहते हैं। चलिए अगला है, which one of the following linkage is present in amylopectin. देखो एमाइलोपेक्टिन क्या है, इस प्रकार का स्टार्च का फॉर्म होता है जिसमें अल्फा वन फोर और वन सिक्स लिंकेज पाई जाती है। याद रखना अल्फा वन फोर और वन सिक्स लिंकेज इसके अंदर होती है ना। स्टार्च जो होता है एमाइलो, जो एमाइलोपेक्टिन, तो एमाइलोपेक्टिन जो होता है इसमें वन फोर वन सिक्स लिंकेज दोनों पाई जाती है। अगला प्रश्न देखिए आप, under genetic purity of certified seed permitted amount of the contamination. देखो अगर आप जेनेटिक प्योरिटी की बात करें, जैसे सर्टिफाइड सीड ऑफ प्रोडक्शन कर रहे हैं, तो उसमें जेनेटिक प्योरिटी तो वैसे हंड्रेड परसेंट रिकमेंडेड होती है कि आपकी जेनेटिक प्योरिटी भौतिक शुद्धता सौ परसेंट होना चाहिए, ठीक है। जेनेटिक प्योरिटी किसी की भी हमेशा कितना होना चाहिए, सौ परसेंट, है ना, जेनेटिक प्योरिटी। अगर गलती से भाई इसमें मिक्सर हो जाता है तो कितनी गलती माफ़ है, तो याद रखना जेनेटिक प्योरिटी जो है, ठीक है, कम से कम कितनी हो सकती है, वैसे तो हंड्रेड परसेंट होना चाहिए, कम से कम तो ninety nine point nine percent, इससे कम जेनेटिक अगर प्योरिटी किसी सैंपल की है सर्टिफाइड की, तो सैंपल बेकार है, खराब माना जाता है, सैंपल फेल है। तो है ना, जो परमिशन लिमिट है वो कितनी है, जीरो से लेकर पॉइंट वन परसेंट। मतलब भौतिक जो हमारी जो है अनुवांशिक शुद्धता जेनेटिक प्योरिटी जो है उसमें अगर गलती से मिक्सर हो भी गया तो मिक्सर की जो परमिशन है, परमिशन लिमिट कितनी है, जीरो से लेकर पॉइंट वन परसेंट है। कितनी है, जीरो से लेकर पॉइंट वन परसेंट क्या है, तो याद रखना। बोले इसमें देखो फिजिकल प्यूरिटी, अगर आपसे कोई पूछे ना फिजिकल प्यूरिटी में कितना है ना अलाउ है, तो फिजिकल प्यूरिटी मैक्सिमम कितनी होती है, अंठानवे परसेंट। तो यहाँ पर याद रखना जीरो से लेकर दो परसेंट तक अलाउ है। फिजिकल प्यूरिटी में जो मिक्सचर है वो दो परसेंट तक अलाउ है, लेकिन यहाँ पर जीरो से लेकर पॉइंट वन परसेंट तक। Isolation distance required for the wheat seed production. Wheat जो होता है, अगर आप उसमें फाउंडेशन सीड बनाओ चाहे सर्टिफाइड सीड बनाओ, आइसोलेशन डिस्टेंस आपको कितना चाहिए, तीन मीटर। आइसोलेशन डिस्टेंस चाहे आप फाउंडेशन बनाओ चाहे सर्टिफाइड बनाओ, दोनों की कितनी है, फाउंडेशन सीड की भी और सर्टिफाइड सीड दोनों की क्या है, तीन मीटर होती है। Isolation distance required for certified seed production of cotton, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि isolation distance of the certified seed for cotton. देखो फाउंडेशन सीड की जो कॉटन की होती है ना, फाउंडेशन सीड याद रखना वो होती है पचास मीटर। तो जनरली अपन क्या पढ़ते हैं कि उसकी आधी, लेकिन यहाँ आधी नहीं, कॉटन में सर्टिफाइड सीड की याद रखना तीस मीटर होती है, पच्चीस नहीं, कितनी होती है, तीस मीटर। टमाटर में होती है पचास और पच्चीस, टमाटर के अंदर होती है पचास और पच्चीस, टमाटर के अंदर होती है पचास पच्चीस, लेकिन यहाँ पर होती है पचास और तीस। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा हमारा, आंसर होगा यहाँ पर तीस मीटर, ठीक है। आंसर कितना होगा, तीस मीटर होगा। चलिए आगे बढ़ें। अगला है hybrid seed of a variety should be replaced by the farmer. देखो संकर बीज को किसानों को कितने वर्ष में बदलना चाहिए, हर साल every year, after two year, after four to five year, या उसको रिप्लेस करने की। देखो हाइब्रिड सीड को, संकर बीजों को किसान को हर साल बदलने की आवश्यकता होती है ना, एवरी ईयर याद रखना, किसानों को हर साल एवरी ईयर याद रखें, हाइब्रिड सीड को किसानों को हर साल बदलने की आवश्यकता होती है, ठीक है ना, याद रखना। कब, हर, ऐसा क्यों कि एफ वन जो हाइब्रिड होता है, एफ वन हाइब्रिड, इसकी सीड को किसान को भाई एक बार तो दुकान से खरीद के लेके आया, बुवाई कर दी, अगली बार जो सीड निकलेगा एफ टू जनरेशन, क्या किसान उसको बुवाई के लिए उपयोग नहीं कर सकता? तो ऐसा बोला जाता है कि भाई उसको उपयोग नहीं करना चाहिए, है ना। क्यों? क्योंकि एफ टू जनरेशन और जो फर्दर जनरेशन आएंगी उनमें क्या होता है, हेट्रोसिस कम होने लगती है ना। क्या होता है याद रखना, हेट्रोसिस डिक्रीज होने लगती है। एफ वन हाइब्रिड है तो उसमें तो हेट्रोसिस सबसे ज़्यादा होती है, तो जैसे जैसे अगली जनरेशन आएगी, एफ टू जनरेशन आएगी, F three generation, F four, ठीक है, तो इसमें क्या होगी, हेट्रोसिस है ना, क्या होती है, कम होती है, ड्यू टू जीन का सेग्रीगेशन होने लगता है, ठीक है। जैसे हेट्रोसिस कम होगी तो क्या होगा, यील्ड जो है, यील्ड कम होने लगेगी, तो किसान को नुकसान होगा। तो ऐसा बोला जाता है कि भाई आपको हाइब्रिड जो है एफ वन हर बार नया खरीदना चाहिए। क्यों? क्योंकि नहीं यील्ड जो है F two F three generation yield कम होने लगती है, हेट्रोसिस कम होने लगता है। अगला है देखो, which one of the following is the suitable example of upland nitrification inhibitor. अगर आपको है ना जो नाइट्रिफिकेशन की प्रोसेस को धीरे धीरे कराना है तो अपलैंड कंडीशन के लिए याद रखना हम क्या करते हैं, एनसर्व, ठीक है, ए एम पायरिमिडीन है, एनसर्व का यूज करते हैं। जबकि ऑक्सामाइड जिसमें नाइट्रोजन थर्टी वन परसेंट थायूरिया, ये जो होते हैं ना, ये लो लैंड के लिए यूज होते हैं, याद रखना, ये जनरली लो लैंड के लिए यूज होते हैं, जबकि एनसर्व होता है अपलैंड के लिए। P F value of, P F value of saturated soil, saturated soil का पी एफ वैल्यू कितना होता है? देखो सैचुरेटेड सॉइल का पी एफ वैल्यू कितना होता है, जीरो, ठीक है। मैक्सिमम वाटर होल्डिंग, देखो सैचुरेटेड सॉइल का मतलब है कि सॉइल जो है पूरी तरह पानी से भरी हुई है, ठीक है ना, maximum water holding, clear, maximum water holding. ऐसी सॉइल जो पानी से पूरी तरह भरी रहती है उसका पी एफ वैल्यू जीरो होता है, ठीक है। तो पी एफ वैल्यू जो होता है, ये जो कंसेप्ट है ये किसने दिया है, स्कोफील्ड के द्वारा। ये जो कंसेप्ट है स्कोफील्ड ने दिया है। तो इसकी जो होती है रेंज जीरो से लेकर सात तक होती है। कहाँ तक होती है, सात तक। जीरो होती है किसकी, सैचुरेटेड सॉइल की, ऐसी सॉइल जो पानी से पूरी तरह भरी हुई है, सैचुरेटेड सॉइल, संतृप्त मृदा। जबकि सेवन किसकी होती है, सेवन होती है याद रखना ड्राई सॉइल की। सेवन किसकी होती है, तो सेवन याद रखेंगे आप ड्राई सॉइल की होती है। सेवन किसकी होती है, तो सेवन होती है आपकी ड्राई सॉइल की, सूखी मिट्टी की, ठीक है ना। इसके बाद बीच बीच में आएगा जैसे फोर पॉइंट फाइव जीरो, ये हाइग्रोस्कोपिक है ना, कोफिशिएंट पर होती है, हाइग्रोस्कोपिक वाटर की है, हाइग्रोस्कोपिक या ना, याद रखना फोर पॉइंट वन एट या टू जीरो, ये विल्टिंग पॉइंट पर याद रखना, ठीक है। टू पॉइंट फाइव फोर ये आपका फील्ड कैपेसिटी है, तो याद रखें यहाँ पे ना four point five zero hydro hygroscopic coefficient है, four point two zero wilting point है, है ना, टू पॉइंट फाइव फोर है ना, क्या है, फील्ड कैपेसिटी है। तो ये एग्जाम में पूछा जाता है।
अगला प्रश्न है denitrification is a process of. देखो डीनाइट्रिफिकेशन की जो प्रक्रिया है वो किस प्रकार की होती है, डीनाइट्रिफिकेशन की जो प्रक्रिया है वो कैसी प्रक्रिया है। देखो denitrification is a process of, याद रखना रिडक्शन। कैसी प्रक्रिया है, तो आंसर है रिडक्शन की प्रक्रिया है। डीनाइट्रिफिकेशन कैसी प्रक्रिया है, तो आंसर है डीनाइट्रिफिकेशन एक रिडक्शन की प्रक्रिया होती है। देखो क्या होता है कि एन ओ थ्री माइनस से वापस एन ओ टू माइनस और एन ओ टू माइनस से एन टू या एन टू ओ, ठीक है ना। तो क्या होता है, ये बायोलॉजिकल रिडक्शन प्रोसेस होती है। यहाँ पर कुछ सोइल माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, जैसे थायोबैसिलस डीनाइट्रिफिकेंस है, है ना, सूडोमोनास डीनाइट्रिफिकेंस है। तो जो एन ओ थ्री माइनस है नाइट्रेट को किस में, तो नाइट्रेट को एन टू या एन टू ओ के रूप में कन्वर्ट करते हैं। नाइट्रोजन का एन ओ थ्री माइनस का याद रखना किसमें, एन टू या एन टू ओ के रूप में लॉस होना डीनाइट्रिफिकेशन कहलाता है। एक बायोलॉजिकल क्या है, रिडक्शन की प्रक्रिया होती है, जहाँ पर जैसे सूडोमोनास डीनाइट्रिफिकेंस है, थायोबैसिलस डीनाइट्रिफिकेशन बैक्टीरिया वर्क करते हैं। क्लियर। चलिए अगला है vector used in the genetic improvement और crop, vector used in crop improvement और क्रॉप मैनेजमेंट। देखो हम जनरली किसका वेक्टर यूज करते हैं, अगर हमको जीन ट्रांसफर कराना है, क्या कराना है हमको, डीएनए ट्रांसफर कराना है, जीन ट्रांसफर कराना है, तो इसके लिए हम जनरली एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेफेशियन बैक्टीरिया का टीआई प्लाज्मिड यूज करते हैं। कौन सा, जनरली याद रखना जीन ट्रांसफर के लिए या डीएनए ट्रांसफर के लिए चार मेथड होते हैं। एक होता है हमारा प्लाज्मिड मेथड, एक होता है पार्टिकल बम्बार्डमेंट मेथड, एक होता है माइक्रो इंजेक्शन मेथड और एक होता है इलेक्ट्रोपोरेशन। ऐसे चार मेथड होते हैं जिनकी सहायता से हम डीएनए ट्रांसफर करा दें। तो डीएनए ट्रांसफर कराने के लिए सबसे बेस्ट मेथड होता है प्लाज्मिड मेथड। तो हम किसका प्लाज्मिड यूज करते हैं, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेफिशियन बैक्टीरिया का हम प्लाज्मिड यूज करते हैं। क्लियर। चलिए तो दोस्तों I hope आपको सारे क्वेश्चन समझ आए होंगे। अगर आप उत्तर प्रदेश ट्रिपल एस सी की तैयारी कर रहे हैं, G T S T के, तो उसका कोर्स आप ले सकते हैं। एस टी ए का ही नया बैच जल्दी स्टार्ट होगा, ठीक है, याद रखें। जो आपको five nine nine S T A का जो सॉरी टी ए का कोर्स आपको मात्र पाँच सौ निन्यानवे रुपये मिल जाएगा कंप्लीट। अगर आप छत्तीसगढ़ के स्टूडेंट हैं तो उसकी टेस्ट सीरीज आप आई जी की भी C T M S C entrance या फिर आने वाली जो वैकेंसीज हैं टीचर की भर्ती उसका कोर्सेज चल रहा है, आर एच ओ की आने वाले उसकी टेस्ट सीरीज आप ले सकते हैं। या हमारी जो पच्चीस रुपये इसके अंदर देखो क्या है, थर्टी क्वेश्चन है ना इंग्लिश हिंदी।